हेलो फ्रेंड, Savita ka kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे एक आलू से ढेर सारे पकौड़े, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही आसान तरीके से ये बन करके तैयार हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं पकौड़ा बनाना। पकौड़ा बनाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले हम एक बर्तन ले लेते हैं और बर्तन में हम डेढ़ कप बेसन को डाल देते हैं। पकौड़ा जो है बेसन से ही तैयार किया जाता है। तो डेढ़ कप हमने बेसन को ले लिया है। अब इसमें हम दो चम्मच चावल का आटा डाल देते हैं। चावल के आटे से पकौड़ा जो है बहुत ही कुरकुरा बन करके तैयार होता है। और यहाँ पर हम अजवाइन को डाल देते हैं। तो अजवाइन को हम हाथों से मसल करके डाल देते हैं। फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है और पेट के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। कलर के लिए हल्दी का पाउडर डाल देते हैं, काली मिर्च का पाउडर डाल देते हैं, जीरा का पाउडर डाल देते हैं, तीखा के लिए लाल मिर्च का पाउडर डाल देते हैं। टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर लीजिएगा और स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं चम्मच से। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके एक घोल तैयार कर लेंगे। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके और इसे हम घोल तैयार कर लेते हैं। एक ही बार ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो घोल जो है पतला हो जाएगा और इसमें गुठलियाँ भी पड़ जाती है। तो आप देख सकते हैं कि घोल जो है तैयार हो चुका है। अब हम इसमें बारीक कटे हुए धनिया की पत्ती डाल देते हैं। टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है तो आप इसे ज़रूर डालें। और इसमें हम नींबू का रस डाल देते हैं। नींबू का रस डालने से थोड़ा खट्टापन आता है, टेस्ट भी अच्छा लगता है और तेल भी कम सोखता है, तो इसीलिए हम नींबू का रस डाल रहे हैं। और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। यहाँ पर हमने एक आलू लिया है, ये कच्चा आलू है, इसे हम छील लेते हैं। अगर आप आलू को छीलना नहीं चाहते हैं तो इसे पाँच मिनट के लिए पानी में रख दीजिए, ताकि जो भी इसमें मिट्टी लगी हो वो पानी में नीचे बैठ जाए। और हाथों से अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा, तब आलू से पकौड़े बनाना शुरू करिएगा। आलू को हमने छील लिया है। एक बर्तन में हम पानी लिए हैं। यहाँ पर हम चिप्स कटर लिए हैं और चिप्स कटर पर ही इसको हम चिप्स की तरह काट लेते हैं। और जो लास्ट में छोटा आलू बच जाता है उसे हम हटा देंगे। आप नहीं भी हटा सकते हैं, उसका भी बना सकते हैं। तो आलू को हमने काट लिया है। आप देख सकते हैं कि ढेर सारा आलू जो है तैयार हो गया है। जो छोटा है उसे हम हटा देंगे और अच्छे से इसे हम पानी से धो देते हैं, क्योंकि आलू में स्टार्च होता है। तो हमने इसे धो लिया है। बेसन का हमने जो घोल तैयार किया है वो बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम कढ़ाई में तेल को गरम कर लेते हैं। तेल हमने सरसों का लिया है, आप किसी भी तेल में तल सकते हैं। थोड़े से घोल को हम कढ़ाई में डाल करके चेक कर लेते हैं तेल गरम हुआ है कि नहीं। तेल जो है गरम हो चुका है।
अब इसमें हम पकौड़े को डाल देते हैं। तो आलू को लेंगे, बेसन में लपेट करके तेल में एक एक करके डालते जाएँगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे क्योंकि मीडियम फ्लेम पर ही इसे हम तलेंगे। मीडियम फ्लेम पर तलने से यह होता है कि आलू जो है अंदर से पकता है और ऊपर से क्रिस्पी भी होता है। इस पकौड़े को हाई फ्लेम पर नहीं तलेंगे, नहीं तो आलू जो है अंदर से नहीं पकेगा और ऊपर से बेसन जो है क्रिस्पी भी नहीं होगा, सॉफ्ट ही रह जाएगा। तो इन सभी को हमने डाल दिया है। दो से तीन मिनट के लिए इसे हम छोड़ देंगे ताकि अच्छे से ये पक जाए। तो एक तरफ से ये पक चुका है, अब हम दूसरे तरफ से इसे पलट देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसका कलर भी चेंज हो गया है। कभी भी मेहमान घर पे आए तो इस तरीके का पकौड़े ज़रूर बना करके खिलाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। पकौड़े का कलर चेंज हो गया है, इसे हम निकाल लेते हैं। बिल्कुल क्रिस्पी बना है। तो आपको तो पता चल ही गया होगा कि कितना ये क्रिस्पी बना है। तो जो भी बचा हुआ पकौड़ा है उसे भी हम कढ़ाई में डाल करके तल लेंगे। इस पकौड़े को आप चाय के साथ भी खा सकते हैं या फिर दाल चावल के साथ भी ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे आप स्नैक्स के रूप में भी ले सकते हैं। सभी पकौड़े को तलने के बाद घोल जो है बच गया है तो उसमें हम प्याज को काट लेते हैं। लंबे आकारों में हमने प्याज को काटा है और इसे हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कढ़ाई में तेल गरम है तो उसमें हम इस प्याज के पकौड़े को डाल देते हैं और इसे भी हम तल के निकाल लेते हैं। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो इसमें हम हरी मिर्च को भी काट करके डाल सकते हैं। प्याज के पकौड़े में बहुत ही टेस्टी लगता है। प्याज को पकौड़े को हम तल करके निकाल लेते हैं, तब तक हम हरी मिर्च को काट लेते हैं। इसे हम अलग से तलेंगे। तो इसे हमने सीजर से काटा है। मिर्च को नहीं काटने पर तेल में डालने के बाद ये फटने लगता है, तो इसलिए हम इसे काट लिए हैं। प्याज के पकौड़े भी तल चुके हैं, इसे हम निकाल लेते हैं। प्याज के पकौड़े को निकालने के बाद अब आई मिर्च की बारी, तो मिर्च को हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसे हम ज़्यादा देर तक तेल में नहीं छोड़ेंगे, नहीं तो मिर्च जो है उड़ने लगता है। कलछी की सहायता से मिर्च को चलाते रहेंगे तो आप देख सकते हैं कि मिर्च जो है फ्राई हो चुका है और इसे भी हम निकाल लेते हैं और गैस को बंद कर देंगे। पकौड़े के साथ मिर्च जो है काफ़ी अच्छा लगता है। तो हमारा जो है पकौड़ा बन करके तैयार हुआ है। पकौड़े बनाने के बाद अगर घोल बच जाता है तो उसको इस तरीके से प्याज का पकौड़ा ज़रूर बनाएं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा आलू का पकौड़ा कितना अच्छा बन करके तैयार हुआ है। इसे सॉस या हरी चटनी के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। फ्रेंड्स, आलू के पकौड़े कैसी बनी है आप कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।
धन्यवाद।